स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel Tapasya teach में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अगर आप भी एयरटेल पेमेंट्स बैंक यूज़ करते हैं, आप एयरटेल पेमेंट्स बैंक के बीसी हैं या एयरटेल पेमेंट्स बैंक से किसी व्यक्ति को पैसा डालना है, जैसे वो भी एयरटेल पेमेंट्स बैंक यूज़ करता हो उसको पैसा डालना है यानी कि डिपॉजिट करना है उसके अकाउंट में, तो कैसे हम लोग करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। कैश डिपॉजिट वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। डिपॉजिटर मोबाइल नंबर, यानी कि जो मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पे इंटर करना है। तो चलिए जो भी लोग एयरटेल पेमेंट्स बैंक चलाते हैं उनका जो मोबाइल नंबर होता है वही अकाउंट नंबर होता है, उस नंबर को यहाँ पे इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद नीचे हम लोग अमाउंट को इंटर करेंगे। यहाँ पे कह रहा है डिपॉजिट अमाउंट, यानी कि कितना रुपया डालना है उस रकम को, यानी कि उस रुपया को हम यहाँ पे इंटर करते हैं। तो चलिए फटाफट हम क्या करते हैं, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ पे हम लोग आएंगे नीचे, नीचे आएंगे तो यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, लोग सोचते हैं क्या सिलेक्ट करें, तो कुछ नहीं सिलेक्ट करना है, सिर्फ आपको जीरो करके प्रोसीड कर देना है। तो चलिए हम यहाँ जीरो डाल के और प्रोसीड कर देते हैं। जैसे हम प्रोसीड करेंगे तो आप लोग देखेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे शो हो जाएगा, यानी कि जो मोबाइल नंबर हम दिए हैं उस पर एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पे कह रहा है please enter OTP for customers mobile to deposit money, यानी कि जो ओटीपी गया है उस ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है, यानी कि वेरिफिकेशन कोड वाला जो ऑप्शन दिख रहा है सबसे ऊपर, वहाँ पे उस ओटीपी को इंटर करना है। देखिएगा यहाँ पे ओटीपी आ गया सिक्स डिजिट को, यहाँ पे हम फटाफट इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद नीचे कह रहा है रिटेलर एम पिन, यानी कि अगर आप एयरटेल पेमेंट्स बैंक चलाते हैं तो आपका एक एम पिन होगा फोर डिजिट का, उसको इंटर करके वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। जैसे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दिखा रहा है पेमेंट सक्सेसफुली, यानी कि जो हम आठ हज़ार रुपया डाले हैं हंड्रेड परसेंट चला गया जिनके अकाउंट में डाले हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पे मैसेज रिसीव हो गया, आप देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि बैंकिंग से जुड़ी जानकारी मिलती रहेगी।